सब्सक्राइब करें online IQ study YouTube channel को और बेल आइकन दबा दें लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
फ्रेंड्स, आज हम हिस्ट्री से टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे जो एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध सत्रह में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Warren Hastings, option B Robert Clive, option C Lord Canning और ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रॉबर्ट क्लाइव। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य हड़प नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं A Lord William Bentinck, option B Robert Clive, option C Lord Dalhousie और ऑप्शन डी लॉर्ड कैनिंग। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी लॉर्ड डलहौजी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा को किसके द्वारा लागू किया गया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Lord Lytton, option B Lord William Bentinck, option C Lord Dalhousie और ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन। तो इसका राइट आंसर है option B Lord William Bentinck. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व कहाँ से किया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Kanpur, B Allahabad, option C Gorakhpur और ऑप्शन डी लखनऊ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी लखनऊ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 को किस वायसराय के शासनकाल में पारित किया गया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Lord Dalhousie, option B Lord Ripon, option C Lord William Bentinck और ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Bal Gangadhar Tilak, option B Bipin Chandra Pal, option C Lala Lajpat Rai और ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बाल गंगाधर तिलक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश का अंतिम शासक इनमें से कौन था? और इसके ऑप्शंस हैं A Sikandar Lodi, option B Bahlol Lodi, option C Ibrahim Lodi और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इब्राहिम लोदी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं ए 1915, ऑप्शन बी 1921, ऑप्शन सी 1928 और ऑप्शन डी 1935। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1921। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? और इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए गंगा नदी, ऑप्शन बी यमुना नदी, ऑप्शन सी सरस्वती नदी और ऑप्शन डी कृष्णा नदी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सरस्वती नदी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश किस स्थान पे दिया था? और इसके ऑप्शंस हैं option A Sarnath, option B Kushinagar, option C Bodh Gaya और ऑप्शन डी कपिलवस्तु। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सारनाथ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति किस स्थान पर आयोजित की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं A Rajgir, option B Srinagar, option C Pataliputra और ऑप्शन डी बोधगया। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पाटलिपुत्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? और इसके ऑप्शंस हैं A Chandragupta Maurya, option B Samudragupta, option C Bimbisara और ऑप्शन डी अशोक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मौर्य शासक के द्वारा श्रीनगर की स्थापना की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं A Chandragupta Maurya, option B Ashoka, option C Udayin और ऑप्शन डी बिंदुसार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अशोक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मणों और बौद्ध भिक्षुकों को कर मुक्त भूमि देने की प्रथा किस वंश के शासकों द्वारा आरंभ की गई थी? और इसके ऑप्शन है ऑप्शन ए नंद वंश, ऑप्शन बी पल्लव वंश, ऑप्शन सी सातवाहन और ऑप्शन डी मौर्य वंश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सातवाहन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षचरित्र किसके द्वारा लिखी गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं option A Banabhatta, option B Kalidas, option C Harshavardhana और ऑप्शन डी मयूर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बाणभट्ट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसकी रचना हर्षवर्धन द्वारा नहीं की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं option A Ratnavali, option B Priyadarshika, option C Kadambari और ऑप्शन डी नागानंद। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कादम्बरी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो को और किस नाम से जाना जाता है? और इसके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए मृतकों का टीला, ऑप्शन बी कंकालों का टीला, ऑप्शन सी आत्मा का टीला और ऑप्शन डी जीवितों का टीला। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मृतकों का टीला। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं, option A Qutubuddin Aibak, option B Bimbisara, option C Ghiyasuddin Tughlaq और ऑप्शन डी जलालुद्दीन खिलजी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जलालुद्दीन खिलजी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक के शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? और इसके ऑप्शंस हैं, option A Aurangzeb, option B Ashok, option C Akbar और ऑप्शन डी शाहजहां। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए औरंगजेब। हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, किस वायसराय के शासनकाल के दौरान जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था? और इसके ऑप्शन है A Lord Linlithgow, option B Lord Chelmsford, option C Lord Canning और ऑप्शन डी लॉर्ड वेवेल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.